Hello everyone, welcome to gk by gurjit mam YouTube channel and today I am going to discuss about Durga Shakti exam and syllabus. काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए कन्फ्यूज़न है कि दुर्गा शक्ति का एग्ज़ाम कब होगा, सिलेबस क्या रहेगा, इसके लिए प्रिपरेशन कहाँ से की जाए। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं दुर्गा शक्ति एग्ज़ाम के बारे में। दुर्गा शक्ति का एग्ज़ाम जो एक्सपेक्टेड है वो दिसंबर में रहेगा। सिलेबस हम डिस्कस करेंगे, उसके लिए सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो दुर्गा शक्ति के सिलेबस की बात करते हैं या फिर प्रिपरेशन कहाँ से की जाए। सबसे पहले तो आप ये जान लें, जिन स्टूडेंट्स का हरियाणा के जो कांस्टेबल का एग्ज़ाम था उसमें फाइन फाइनल तक नहीं जा पाया, यानी कि रिटर्न नहीं क्लियर हो पाया या फिर एसआई का रिटर्न या फिर फिज़िकल में जो रहती हैं, अगर आपको haryana police में ही ज्वाइन करना है तो उसके लिए आपके पास एक और चांस है अभी, किसके लिए, दुर्गा शक्ति के लिए। दुर्गा शक्ति के लिए जो एक आपका चांस रहेगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर पुलिस फोर्स की बात करें हरियाणा में तो दुर्गा शक्ति की जो पोस्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसके लिए, गर्ल्स के लिए। स्पेशली ये किसके लिए बनाई गई है, गर्ल्स के लिए ही बनाई गई है। और अगर आपकी इसमें ज्वाइनिंग होती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए आपको डिमोरलाइज नहीं होना है। जो आपने प्रिपरेशन की थी उसको ही आपने क्या करना है, कंटिन्यू करना है। सिलेबस से पहले हम बात कर लेते हैं कि कितनी पोस्ट थी। पोस्ट की अगर हम बात करते हैं 698 पोस्ट के लिए रहेगा दुर्गा शक्ति एग्ज़ाम। जनरल की बात करते हैं तो टू फिफ्टी टू पोस्ट रहेंगी, बी सी ए के लिए 97 पोस्ट हैं, बी सी बी के लिए 56 रहेंगी एंड एस सी के लिए 252 पोस्ट रहेंगी। ई डब्ल्यू एस के लिए कितनी है, 70 पोस्ट रहेंगी। ये रही किसकी बात, पोस्ट की बात। एंड नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। जैसे सिलेबस के बारे में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज है कि सिलेबस क्या होगा दुर्गा शक्ति के लिए। दुर्गा शक्ति के लिए कुछ अलग से सिलेबस नहीं होगा। जो अब तक hssc ने एग्ज़ाम लिए, यानी कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो अब तक एग्ज़ाम लिए है, जो सिलेबस उनका है वो ही रहेगा। बट इसमें स्पेशली किसके ऊपर बेस रहेंगे क्वेश्चंस, haryana police के और दुर्गा शक्ति के लिए जो योजनाएँ हैं कब स्टार्ट हुई थी, क्या कुछ इसमें यानी कि कंप्लीट हिस्ट्री किसकी, दुर्गा शक्ति की, उसके ऊपर काफ़ी आपने फोकस करना है। तो वो आपको अच्छे से करके जाओगे तो आपका एग्ज़ाम डेफिनेटली क्लियर होगा। तो इसके लिए आपने haryana gk अच्छे से करके जानी है। और इसमें जो रहेगी इंडिया जीके से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, कंप्यूटर रिलेटेड बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे एंड जनरल साइंस के क्वेश्चन जो आ, हमेशा से एग्ज़ाम में आते ही हैं, जैसे hssc की बात करते हैं। और जो आपने फोकस करना है इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा Olympic games and sports related question जो आपने करके ही जाने हैं। एंड नेक्स्ट है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स पे आपने क्या ध्यान में रखना है, एक तो हरियाणा की आपने करंट अफेयर्स करनी है एंड इंडिया की करंट अफेयर्स करनी है और जो आपके पड़ोसी राज्य हैं, क्योंकि अब की बार hssc ने कुछ अपना एग्ज़ाम का स्टाइल चेंज किया है। अगर आपने एग्ज़ाम के स्टाइल को अच्छे से समझ लिया तो आपका एग्ज़ाम ईजिली क्रैक हो जाएगा। इसके लिए जो आपके पड़ोसी राज्य हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे किसी भी स्टेट का राज्यपाल चेंज हुआ है, कोई योजना है, सड़क का नाम चेंज हुआ है, railway स्टेशन का नाम चेंज हुआ है, तो आपने अच्छे से कंप्लीट करके जाना है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, मैथ्स एंड रीजनिंग के क्वेश्चन रहेंगे एंड हिंदी एंड इंग्लिश आपने अच्छे से कवर करके जानी है। और दुर्गा शक्ति के लिए मैं इसी चैनल पे आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगी दुर्गा शक्ति की हिस्ट्री के बारे में और पुलिस फोर्स के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रहेंगे आपको अपकमिंग आपके एग्ज़ाम में जो आपके काफ़ी वैल्यूएबल रहेंगे। तो इसके लिए आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon, जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। एंड चैनल को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.